दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने आपको आधार कार्ड से कैसे पैसे निकाले जाते हैं इसकी कंप्लीट जानकारी बताई थी, जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि अगर आप आधार कार्ड से पैसे निकालने का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, किस तरीके से आईडी और पासवर्ड मिलता है, किस तरीके से ग्राहक के पैसे निकाले जाते हैं और इस बिजनेस में महीने के कितने रुपए की कमाई होती है, वो सारी जानकारी मैंने उस वीडियो के अंदर आपको बताई थी। अब उस वीडियो के नीचे काफ़ी सारे लोगों का comment है कि सर जो हम लोग ग्राहक के पैसे निकालेंगे तो ग्राहक को पैसे देने के लिए पैसे कहाँ से लाने होते हैं। तो अगर आपके भी मन में ये सवाल है कि जिन लोगों का भी हम आधार कार्ड से पैसे निकालते हैं उन लोगों को आखिर पैसे कहाँ से दिए जाते हैं, हमें पैसे कहाँ से लाने होते हैं, तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसकी पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप आधार कार्ड से पैसे निकालने का बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो आप महीने के तीस हजार रुपये कैसे कमा सकते हैं। एक रोड मैप आपको दूंगा कि आप इस तरीके से अगर काम करेंगे तो आप महीने के तीस हजार क्या उससे ज़्यादा भी पैसे कमा सकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं digital Gulab Guru channel. Video पसंद आएगा तो वीडियो को LIKE, SHARE और SUBSCRIBE तो आप ज़रूर करिएगा। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैं पिछले दो साल से अपने लोकल मार्केट में लोगों के आधार कार्ड से पैसे निकालने की सर्विस दे रहा हूं और मैं यहां से अच्छे खासे पैसे भी कमा लेता हूं। ये जानकारी मैंने आपको इसलिए बताई है क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं जो भी चीज़ें आपको बताने वाला हूं वो मैं कहीं पर सर्च करके या फिर किसी से पूछ कर नहीं बता रहा हूं, क्योंकि मैं पिछले दो साल से आधार कार्ड का बिजनेस शुरू करके लोगों के पैसे निकाल रहा हूँ। तो जो जो चीज़ें मुझे पता है, जो जो परेशानियां होती है, किस तरीके से इस बिजनेस में कमाई होती है, ये सारी चीज़ें मुझे पहले से ही पता है और वही सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं। तो ग्राहक को पैसे देने के लिए कहां से लाए जाते हैं इसकी जानकारी हम लोग आगे जानेंगे। सबसे पहले मैं आपको एक रोड मैप दे देता हूं कि अगर आप जो है आधार कार्ड से पैसे निकालने का बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो उस बिजनेस के जरिए आप महीने के तीस हजार रुपये कैसे कमा सकते हो। इस चीज़ को आप पूरा ध्यान से समझिएगा। देखिए, जब आप किसी भी दुकान पर जो है आधार कार्ड से पैसे निकालने जाते हैं और वो दुकानदार फिनो मित्रा की आईडी से पैसे निकालता है या फिर स्पाइस मनी से निकालता है या फिर पेनियर बाई से निकालता है, ये सारी प्राइवेट कंपनियां हैं और इन कंपनियों के एपीएस से अगर कोई भी दुकानदार पैसे निकालता है तो वो आपसे एक हज़ार रुपये पे दस रुपये चार्ज करता है, यानी आपके एक हज़ार रुपये निकालने के बाद आपसे दस रुपये वो चार्ज करता है। तो इसी बेस पर मैं आपको ये पूरा रोड मैप देने वाला हूँ, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। देखिए, इस बिजनेस को आपने शुरू कर दिया है और मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो है डेली का एक लाख रुपए का ट्रांजैक्शन करते हैं, यानी कि डेली का आप एक लाख रुपए कस्टमर के विड्रॉ करते हैं, यानी पैसे निकालते हैं, तो आप तीस दिन तक यही काम करोगे, यानी रोज का एक एक लाख रुपया जोड़ा जाए तो ये तीस दिन में तीस लाख रुपए आपने विड्रॉ कर दिए हैं। और आपको पता है कि एक हज़ार रुपये पे जो भी प्राइवेट कंपनियां हैं जिनका भी आप ए पी एस चलाओगे, एक हज़ार रुपये पे दस रुपये वो लोग चार्ज करते हैं, जो भी दुकानदार है। तो इस तरीके से आप भी चार्ज करोगे। तो जब एक हज़ार रुपये पे आप दस रुपये चार्ज करोगे तो इसी तरीके से एक लाख रुपए पे एक हज़ार रुपये आप चार्ज कर लोगे। ये आपका जो एक हज़ार रुपये होगा ना, इसमें से एक भी रुपया खर्च नहीं होता है, यानी किसी को देने नहीं होते हैं, ये आपकी बचत होती है। तो अगर आप एक दिन में एक लाख रुपए का भी ट्रांजेक्शन कर दे रहे हो तो आप एक दिन का एक हजार रुपये कमाओगे ही। और जब आप एक दिन में एक हजार रुपये कमा रहे हो तो महीने के तीस हजार रुपये वैसे ही बन जाते हैं। लेकिन इसके अलावा भी और भी कमीशन की भी कमाई होती है, वो भी मैं आपको आगे बता देता हूँ। वैसे देखिए एक लाख रुपए कोई ज़्यादा बड़ी रकम नहीं है। अगर आपकी दुकान अच्छी चल जाती है तो आप दो लाख रुपए भी एक दिन में विड्रॉ कर सकते हो, यानी दो लाख रुपए तक ट्रांजेक्शन आप कर सकते हो। बहुत सारी दुकानें हैं जो मेरी परिचय की है, वो दो दो तीन तीन लाख रुपए तक पैसे निकाल देती हैं और महीने के काफ़ी अच्छे खासे पैसे कमाती हैं। तो यहाँ पर हम जो है सिर्फ एक लाख को ही पकड़ के चल रहे हैं। तो अगर आप एक दिन में एक लाख रुपए भी ट्रांजेक्ट विड्रॉल कर देते हो, यानी आधार कार्ड से पैसे लोगों को निकाल देते हो एक लाख रुपए भी, तो आप एक दिन का एक हज़ार रुपये कमा लोगे। इसके अलावा जो है जिस भी कंपनी का आप ए पी एस चला रहे हो, जैसे फिनो मित्रा हो गया या फिर स्पाइस मनी हो गया या फिर पेनियर बाई हो गया, इसके अलावा जो भी प्राइवेट कंपनियां हैं उनकी बात कर रहे हैं, तो वो लोग एक हज़ार रुपये पे एक रुपया कमीशन भी देती हैं। यानी अगर आप ग्राहक के दस हज़ार रुपये निकाल रहे हो तो आपको दस रुपये कंपनी की तरफ से कमीशन मिलता है। इसी तरीके से अगर आपने जो है एक लाख रुपए निकाले तो आपको सौ रुपये कंपनी की तरफ से ही कमीशन मिल गया है। और महीने के आप तीस लाख निकाल ही रहे हो, तो जब तीस लाख ग्राहक के आप पैसे निकाल रहे हो तो, तो इस सौ रुपये को तीस से अगर मल्टीप्लाई करोगे, यानी इसमें गुना करोगे तो तीन हजार रुपये होते हैं। क्योंकि एक लाख रुपए पे अगर आप जो है सौ रुपये कमीशन पा रहे हो तो इसी तरीके से आप तीस दिन तक पैसा निकालोगे, यानी तीस लाख रुपए टोटल निकालोगे। और एक दिन का अगर आप सौ रुपये कमीशन पा रहे हो तो तीस दिन का सीधा सीधा तीन हजार रुपये आपका सीधा कमीशन ही बनता है। और इसके अलावा जो है जिन भी ग्राहक का आप मिनी स्टेटमेंट चेक करोगे तो कंपनी की तरफ से एक मिनी स्टेटमेंट चेक करने का एक रुपया कमीशन आपको मिलता है। और अगर आपने महीने भर में 500 से 600 बार भी मिनी स्टेटमेंट चेक करके ग्राहक का बैलेंस बताया तो आपको 500 से 600 रुपये मिनी स्टेटमेंट देखने का कमीशन का पैसा मिल जाएगा। तो तीन हजार रुपये ये हमने जोड़े हैं और पाँच सौ रुपये मान लीजिए आपका मिनी स्टेटमेंट का, यानी टोटल पैंतीस सौ रुपये ये आपकी कमीशन की कमाई हो जाती है। इसके अलावा अगर कमीशन की कमाई छोड़ भी दिया जाए तो भी अगर आप एक हज़ार पे दस रुपये अगर आप चार्ज करोगे तो महीने के आप तीस हज़ार रुपये उसी तरीके से कमा रहे हो। कमीशन को साइड में रख दिया जाए तो भी। तो बस अगर आप आधार कार्ड से पैसे निकालने का बिजनेस शुरू कर रहे हैं या फिर शुरू करने की सोच रहे हैं तो आप शुरू कर सकते हैं, अच्छी खासी कमाई इसके अंदर होती है। चलिए आप जानते हैं ग्राहक को पैसे देने के लिए पैसे कहाँ से लाए जाते हैं। देखिए, आप में से जितने भी लोग नए हैं उनके दिमाग में बस यही सवाल चल रहा है कि हम लोग आधार एटीएम तो शुरू कर रहे हैं, यानी आधार कार्ड से पैसे निकालने की सर्विस को हम शुरू तो कर रहे हैं, लेकिन जो हम लोग ग्राहक को पैसे देंगे वो कैश में पैसा हमारे पास आएगा कहाँ से। तो देखिए, आप अपने पास कैश में इन तरीकों से पैसे ला सकते हैं। पहला तो तरीका ये है कि आपने जिन भी बैंक में अपना अकाउंट खुलवाया है, जिन भी बैंक में आपने पैसा रखा है, उसमें से आप डायरेक्ट जा करके निकाल सकते हैं, या फिर अगर आपने एटीएम कार्ड बनवाया है तो आप किसी भी एटीएम से अपना पैसा निकाल सकते हैं और आपके पास कैश अवेलेबल हो जाएगा। या फिर अगर आपने बैंक में खाता खुलवाया है, आप बैंक बंद है, आप बैंक में नहीं जा सकते हैं पैसे निकालने के लिए, तो उस कंडीशन में आप किसी भी पेट्रोल पंप से भी संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि पेट्रोल पंप पे ज़्यादातर कैश अवेलेबल होते हैं और उनको भी जो है कैश को दे करके उनको बैंक में जमा करवाना होता है। तो इस कंडीशन में आप उनसे ये कह सकते हो कि हम आपके खाते में पैसे भेज दे रहे हैं अपने मोबाइल फ़ोन से ही, आप उसके बदले में हमें कैश में पैसा दे दीजिए। तो इस तरीके से भी काफ़ी सारे लोग डील करके पेट्रोल पंप से भी जो है कैश में पैसा लाते हैं। तो बस आपको इतना ध्यान देना है कि ग्राहक को पैसे देने के लिए आपको जो है बैंक से पैसे अपने ही पैसे निकाल करके अपने पास रखने होते हैं। कोई आपको अपना पैसा आपको नहीं देगा, वो पैसा आपका ही होगा। और आपका पैसा अगर आपके पास कैश है तो बहुत अच्छी बात है, अगर बैंक में रखा है तो आपको सबसे पहले उसे निकाल करके लाना होगा और फिर उसे ही ग्राहक को देना होगा। और जो ग्राहक का पैसा आप निकालोगे उसे फिर दोबारा से आपको बैंक में ट्रांसफर करना होता है, फिर बैंक से निकालना होता है, फिर ग्राहक को देना होता है, फिर ग्राहक का पैसा फिर बैंक में ट्रांसफर करना होता है। इसी तरीके से ये सर्कल चलता है, यानी कि आपको बैंक से पैसा निकाल लेना है कैश में। इसके बाद जो भी ग्राहक आपके पास आ रहा है उसका आधार कार्ड के थ्रू उसके बैंक खाते से पैसे निकाल के आपको अपनी आईडी में इकट्ठा कर लेना है। पैसा इकट्ठा हो जाने के बाद आप शाम के समय में अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। सुबह के टाइम में आप बैंक से जाकर के निकाल करके फिर से वही काम शुरू कर सकते हैं। तो जिन लोगों के भी मन में ये सवाल था कि ग्राहक को पैसे देने के लिए आखिर पैसे कहाँ से लाए जाते हैं, कैश में पैसा कहाँ से आता है, तो मैंने आपको दो तीन रास्ते बता दिए हैं। या तो आप जो है एटीएम कार्ड के थ्रू पैसा निकाल करके कैश रख लीजिए, और दूसरा तरीका यह है कि आप डायरेक्ट बैंक पे जा करके पैसा निकाल सकते हो, और तीसरा तरीका यह है कि आप किसी भी पेट्रोल पंप पे जा करके संपर्क बना सकते हैं, उनको जो है पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं मोबाइल से ही और कैश में पैसा ले सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा जो जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताई है वो आपको अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। अगर आपके मन में कोई और सवाल है तो आप हमें नीचे comment करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को LIKE, SHARE और SUBSCRIBE तो आप ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।